फाइरिंग करते ही 260 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, ये बुलेट एक्स्टीमली हाइड तेम्परेचर्स पर बंदोग से भाहर मिगली, अगर मैं बुलेट पूफ जैकेट की आउटर कवरिंग को हटा दू, तो इसके अंदर हीगे चार लियर्स, सबसे पहली है सेरेमिक लियर फिर एरेमिट फाइबर लियर, फिर वर्टेक्स लियर, और लास्ट में ये पूली अथलीन लियर, सबसे पहले बुलेट इस सेरेमिक लियर की इन सेरेमिक डिस्क से टकराएगी, जिससे बुलेट की स्पीड कम हो जाएगी, प्लस बुलेट का ये स्टीम लाइन शेप कुछ इस तरह से deform हो जाएगा deform होने के बाद bullet इस aramid fiber layer से टकराएगी ये steel से भी जादा मजबूत एक tightly viewed fiber है bullet के contact में आने से ये इस तरीके से पीछे की और stretch हो जाएगा और इस bullet की kinetic energy को absorb करके पूरे surface पर distribute कर देगा इसको चीरते हुए bullet vertex layer से टकराएगी vertex layer और कुछ नहीं बस इस aramid fiber layer का ही upgraded version है जो की और जदा tightly viewed दे रहता है आगे भड़ते हुए ये high temperature bullet जब इस tight chemical bonds वाली polyethylene layer के contact में आएगी तो इस polyethylene का contacted part प्रिखल जाएगा और इस bullet को ऐसे जटर लेगा